नमस्कार, Absolute Spoken English वर्दा के Word of the Day में मैं प्रविंसर आपका स्वागत करता हूँ आज का वर्ड है एक, इसको आपको पढ़ना है एक, एचे या एके नहीं तो एक का मतलब होता है गर्द होना, तकलीप होना, किसी के लिए तरसना या तडपना चलिए देखते हैं, Examples, As you get older, you have all sorts of eggs जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, आपको हर तरक दर्द होने लगते है I have got a dull egg in my back, मेरे feet में हलका दर्द है, dull egg मतलब हलका दर्द My head aches anytime, मेरा सिर कभी भी दुखता है My whole body is aching now, मेरा पूरा बदन अभी दुख रहा है Does your head still ache, क्या आपका सिर अभी भी दर्द करता है Why is your leg aching, आपके पेर में दर्द क्यों हो रहा है Parents are aching to meet their daughter माबाप उनकी बेटी को मिलने के लिए तरस रहे है A couple is aching for a child Couple बच्चे के लिए तरस रहा है और अगर आपके उंगली में दर्द ना हो तो like, share और subscribe जरूर करे Thank you so much